हाय एवरीवन, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज मैंने बनाया है आलू और pattagobhi ki sabji, वो भी बिना लहसुन प्याज के। इसके लिए मैंने लिया है एक चम्मच जीरा, हाफ चम्मच काली मिर्च और एक चम्मच धनिया और पाँच से छः लाल मिर्च। इन सभी को थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। बस थोड़ा सा भूनना है, ज़्यादा नहीं। मुझे ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा रोस्ट करना है। ये देखिए, ये अच्छे से हो गया, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। इसको ठंडा कर लेंगे। ठंडा हो गया तो मैंने जार में डाल दिया है। अब मैंने एक इंच लिया है अदरक का टुकड़ा, इसको कट करके इसमें डाल देंगे और इसमें पानी डाल के पीस लेंगे। आप ऐसे भी पीस सकते हैं, मैंने यहाँ पे पानी डाल के पीसा है। ये देखिए, इस तरह से पेस्ट मैंने बना लिया है। उसके बाद गोभी को भी मैंने कट कर लिया है और अच्छे से धो लिया है और आलू को भी मैंने उबाल लिया है। मैंने ज़्यादा वीडियो लंबा नहीं किया, इसलिए मैंने नहीं दिखाया है कि आलू को कैसे बॉयल करना है, इतना तो सभी को पता है। इस तरह से कट कर लेंगे। सभी को मैंने ऐसे कट कर लिया है, ये देखिए। उसके बाद यहाँ पे मैंने रख दिया है एक कढ़ाई को, इसमें मैं तो यहाँ mustard oil में बना रही हूँ, आप किसी भी तेल में बना सकते हैं। अब डालेंगे हींग। उसके बाद ये मैं यहाँ पे एक तेज़ पत्ता डाल रही हूँ। उसके बाद पंचफोरन डालेंगे। पंचफोरन डालने से इसका सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। उसके बाद मैं डालूँगी यहाँ पे हल्दी, हाफ चम्मच मैं हल्दी डाल रही हूँ। उसके बाद एक बार मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद ये जो मसाला मैंने तैयार करके रखा हुआ था उसको भी इसमें डाल देंगे। इस तरह मसाला डालने से टेस्ट सब्जी का बहुत अच्छा आएगा। तो आप इस तरह से बना के देखिएगा। अगर आपको रोस्ट नहीं करना है तो आप ऐसे भी डाल दें, लेकिन जब आप ऐसे डालेंगे ना तो थोड़ी देर आपको ज़्यादा भूनना पड़ेगा। उसके बाद ये जो मिक्सी में रह जाता है ना लगा हुआ जार में, इसको भी मैंने ऐसे धुल के डाल दिया है, क्यों वेस्ट करना फालतू का। अब इसको एक बार अच्छे से चला लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाला है एक चम्मच सब्जी का मसाला। आप चाहें तो किचन किंग भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे सब्जी का मसाला डाला हुआ है। एक बार अच्छे से मिक्स कर देते हैं। उसके बाद तीन से चार मिनट के लिए छोड़ देते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे तीन टमाटर था जिसको मैंने ऐसे कट कर लिया है। आप चाहें तो मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन अभी सर्दियों वाला टमाटर तो बहुत सॉफ्ट होता है, इसलिए मैं नहीं मिक्सी में ग्राइंड कर रही हूँ। अब इसको डाल देंगे इसमें और अच्छे से मिला देंगे। यहाँ पे चाहें तो आप नमक अभी डाल सकते हैं, क्योंकि नमक तो पड़ता ही है टमाटर डालने के बाद, लेकिन ये सॉफ्ट है तो मैं नहीं डाल रही हूँ। अब इसको ढक देंगे। ये देखिए, ये अच्छे से पक गया है टमाटर, बिल्कुल भी इसमें नहीं दिख रहा है। मसाला पहले रोस्ट कर लेने के बाद यही होता है, बहुत जल्दी मसाला पक भी जाता है और भुन भी जाता है। अब गोभी को डाल देंगे क्योंकि मसाला अच्छे से पक गया है। सभी को मैंने ऐसे डाल दिया। एक बार मैं मिक्स कर लेती हूँ क्योंकि ये थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, इसलिए मैं मिक्स कर रही हूँ। उसके बाद सभी को डाल देंगे इस तरह से। उसके बाद फिर अच्छे से मिला लेंगे इस तरह से। इन सभी को मैंने ऐसे मिला लिया है। अब इसको ढक देंगे।
यहाँ पे मैं नमक डालना भूल गई, मैं नमक पहले डाल देती हूँ क्योंकि यहाँ पे अगर आप नमक नहीं डालेंगे ना तो गोभी जल्दी से पकेगा नहीं। इतना में मैंने डेढ़ चम्मच नमक का यूज़ किया है। एक बार फिर अच्छे से मिला देते हैं और कुछ देर के लिए ढक देते हैं। कुछ देर के बाद चेक करते हैं, ये लगभग दो से तीन मिनट हो गया है। उसके बाद ये देखिए गोभी अच्छे से पक चुकी है। ये गोभी की क्वांटिटी बहुत कम हो गई है और मसाला तो पहले ही भुन चुका था, लेकिन मैं थोड़ी देर और पकाऊंगी क्योंकि मुझे थोड़ा सा और और भूनना है। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब तो ज़रूर कर दीजिएगा। और आप जब भी देखते हैं ना तो प्लीज़ स्किप करके आप मत देखिएगा, नहीं तो मेरा जो इम्प्रेशन होता है, इम्प्रेशन रेट जो होता है ना वो घट जाता है, इसलिए प्लीज़ स्किप करके आप मत देखिएगा। अब इसमें आलू को डाल देंगे और आलू को भी अच्छी तरह से भून लेंगे। इस तरह से सभी को ऐसे भून लेंगे, यानी जितना जितना हो सके उतना ब्राउन कर लेंगे ताकि वो जो आलू है ना, आलू में मसाला अच्छे से अंदर तक आ जाए। अब इसको कुछ देर के लिए मैं ढक दूँगी। कुछ देर के बाद फिर से चेक करते हैं। ये देखिए ये अच्छे से ये भून चुका है। थोड़ी देर मैं और भूनूँगी, ज़्यादा नहीं, बस दो से तीन मिनट के लिए। आप जितना भूनेंगे ना ये सब्ज़ी, उसका टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा, इसलिए सब्ज़ी को भूनना थोड़ा ज़रूरी होता है। ये अच्छे से भून चुका है कुछ देर के बाद, ये देखिए। अब मैं इसमें पानी डालूँगी। आप चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा पानी इसमें डाल रही हूँ। अगर आप सब्ज़ी बना रहे हैं चावल के लिए तो थोड़ा सा कम पानी डालें। अगर आप रोटी में बना रहे हैं या पूड़ी में बना रहे हैं तो थोड़ा सा पा, ज़्यादा पानी डालें। अब इसको एक मिनट के लिए फिर से ढक देंगे। ये कुछ देर हो गया है, ये देखिए ये बन के तैयार है। अब इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे पहले। ये देखिए कितना अच्छा सब्जी का कलर आया है। मैं थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे गरम मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे नहीं डाल रही हूँ गरम मसाला। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए सब्ज़ी बन के तैयार है। ये सब्ज़ी आपको कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट्स करके। चलिए यहाँ पे सर्व करते हैं, सब्ज़ी को बंद करते हैं। ये देखिए मैंने इसमें निकाल लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे पुआ के साथ सर्व किया है। खासकर आप ये वाली सब्ज़ी होली में बनाएंगे ना तो ये बहुत टेस्टी लगेगा, लेकिन इसमें थोड़ा सा गरम मसाला आप ज़रूर डाल दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ये देखिए कितना टेस्टी दिख रहा है ना।